हेलो दोस्तों, अगर आप ubuntu ऑपरेटिंग सिस्टम यूज करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए होने वाला है। आज के इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कि ubuntu ऑपरेटिंग सिस्टम में XAMPP server को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम सबसे पहले अपना ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। यहाँ पे हम अपना ब्राउज़र ओपन कर लिए हैं। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है XAMPP. XAMPP सर्च करने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है, XAMPP इंस्टॉलर पे, फर्स्ट लिंक पे यहाँ पे क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ आने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा XAMPP फॉर विंडोज़, ये विंडोज़ के लिए है, यहाँ लिनक्स के लिए और यहाँ फिर मैक के लिए आपको मिल जाएगा। तो ये अभी हम यहाँ लिनक्स के लिए यहाँ से इसको डाउनलोड करेंगे। यहाँ आपको क्लिक करना है XAMPP फॉर लिनक्स पे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको लोकेशन सेलेक्ट कर लेना है, किस पाथ पे आपको सेव करना है। यहाँ हम डाउनलोड वाले सेक्शन में इसको हम सेव कर रहे हैं। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेंगे हम, डाउनलोड होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। दोस्तों XAMPP हमारा यहाँ पे डाउनलोड हो गया है। अब क्या करेंगे, हम यहाँ पे टर्मिनल ओपन कर लेंगे। टर्मिनल या टर्मिनेटर जो भी है आपके सिस्टम में इंस्टॉल वो आप ओपन कर लेंगे। यहाँ पे हम अपना टर्मिनेटर ओपन कर लिए हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कमांड टाइप करना है। इसको पहले हम मैक्सिमाइज कर लेते हैं। मैक्सिमाइज करने के बाद यहाँ पे आपको कमांड टाइप करना है L S. L S type करने के बाद यहाँ पे सारा हमारा फोल्डर शो हो रहा है। अब हमको जाना है डाउनलोड वाले फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे सी डी डाउनलोड्स, टाइप करके यहाँ पे हम इंटर करेंगे। हम अपने डाउनलोड वाले डायरेक्टरी में आ चुके हैं। यहाँ पे हम एल एस टाइप करेंगे। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है हमारा XAMPP जो डाउनलोड हुआ था ये फाइल यहाँ पे शो हो रहा है। यहाँ पे जो है ये एग्जीक्यूटेबल फाइल जो है ये भी है नहीं, तो पहले हमको इसको एग्जीक्यूटेबल फाइल बनाना पड़ेगा। इसको हम चेक कर लेते हैं पहले। हम कमांड टाइप करेंगे L S C L, enter करेंगे। देखिए ये जो फाइल हमारा है इसमें हमारे पास रीड और राइट का परमिशन है ओनली, एग्जीक्यूट करने का परमिशन नहीं है। इसको पहले हमको एग्जीक्यूटेबल फाइल बनाना पड़ेगा। इसके लिए हमको कमांड टाइप करना होगा sudo chmod plus x, और जो हमारा फाइल का नेम है वो फाइल का नेम यहाँ पे हमको पेस्ट करना होगा। तो यहाँ से हम इसको कॉपी कर लेते हैं। ये सेलेक्ट करके यहाँ से हम कॉपी कर लिए और यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद इंटर यहाँ पे दबाएंगे। यहाँ से हमको पासवर्ड के लिए बोलेगा, यहाँ पासवर्ड टाइप कर देना है हमको। पासवर्ड टाइप करने के बाद इंटर प्रेस करना है। इसके बाद फिर इसको चेक कर लेते हैं एक बार एग्जीक्यूटेबल हुआ या नहीं। एल एस कमांड टाइप किए, देखिए ये फाइल जो हमारा है एग्जीक्यूटेबल हो चुका है। एग्जीक्यूटेबल होने के बाद अब हमको क्या करना है, यहाँ पे इसको इंस्टॉल करने के लिए कमांड टाइप करना है sudo सुडो टाइप करने के बाद डॉट फॉरवर्ड स्लैश, उसके बाद जो हमारा फाइल नेम है वो हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। फाइल नेम हम कॉपी किए ही थे, यहाँ पे हम पेस्ट कर दिए। पेस्ट करने के बाद इंटर प्रेस करेंगे। ठीक है, इंटर प्रेस करने के बाद हमारा जो XAMPP है वो इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे हमको नेक्स्ट क्लिक करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट नेक्स्ट करना है। यहाँ पे setup is now ready to being installing XAMPP on your computer, next पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे इंस्टॉलिंग चालू हो गया है। इंस्टॉल होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, यहाँ पे वेट करना पड़ेगा कुछ देर। अगर आप बिगिनर हैं तो यहाँ पे जो एग्जीक्यूटेबल बनाने के लिए जो कमांड यहाँ पे हम यूज किए हैं ये आप नोट डाउन कर लें, ये आपको हमेशा काम आने वाला है। देखिए यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पे हमको फिनिश पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे XAMPP हमारा सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पे क्लिक करना है आपको मैनेज सर्वर पे। मैनेज सर्वर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अपाची जो है वो रन हो रहा है, अभी रनिंग में दिखा रहा है, बट MySQL database जो है ये भी स्टॉप है। तो इसको क्लिक करके हमको यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करना होगा। स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद हमारा डाटाबेस भी रनिंग कंडीशन में शो करेगा। देखिए यहाँ पे हमारा डाटाबेस भी स्टार्ट हो चुका है। देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा जो है MySQL database भी रनिंग है और Apache वेब सर्वर भी रनिंग है। अगर आप यहाँ इसको स्टॉप करना चाह रहे हैं तो स्टॉप ऑल पे क्लिक कर सकते हैं, रीस्टार्ट ऑल पे भी क्लिक कर सकते हैं, सभी को रीस्टार्ट करने के लिए। अभी हम चेक कर लेते हैं अपने ब्राउज़र में इसको एक बार। यहाँ पे अपना ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पे हमको सर्च करना है local host. Local host search करने के बाद इंटर क्लिक करेंगे। इंटर प्रेस करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे हमारा जो है डैशबोर्ड जो है लोकल होस्ट का ये ओपन हो चुका है। अब हम एक बार डाटाबेस भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे P H P my admin, यहाँ आपको टैप करना है और इंटर प्रेस करना है। देखिए यहाँ पे हमारा डाटाबेस भी ओपन हो चुका है। अभी हम अपने XAMPP को यहाँ से स्टॉप ऑल पे क्लिक करते हैं, इसको ऑफ कर देते हैं। सारा यहाँ पे स्टॉप हो चुका है, इसको हम कट कर देंगे। Are you sure you want to close this application? Yes, ये क्लोज हो चुका है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने देखा कि XAMPP server को ubuntu ऑपरेटिंग सिस्टम में कैसे इंस्टॉल करते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो कृपया वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.